जय मसीह की एंड गुड मॉर्निंग। आज सुबह प्रभु का वचन हमारे लिए मती का सुसमाचार तेरहवीं अध्याय और सातवीं आयत, Matthew chapter thirteen verse seven. यहाँ पर इस प्रकार लिखा है, कुछ बीज झाड़ियों में गिरे और झाड़ियों ने बढ़कर उन्हें दबा डाला। मेरे प्रियो, हम लोग पिछले दो दिन से बीज बोने वाले का दृष्टांत सीख रहे थे। यहाँ पर हमने देखा कि किसान बीज को बोता है और वो बीज अलग-अलग भूमि पर गिरता है। बीज परमेश्वर का वचन है और भूमि अलग-अलग प्रकार के लोगों का हृदय है। बीज अलग नहीं है, बीज में कोई कमी नहीं है, लेकिन जिस भूमि पर वो गिरता है वो निर्धारित करता है कि किस प्रकार का फल उत्पन्न होना है। और आज हम लोगों ने सातवीं आयत में ये पढ़ा, कुछ बीज झाड़ियों में गिरे और झाड़ियों ने बढ़कर उन्हें दबा डाला। मतलब झाड़ियों के बीच में जो बीज गिरा वो बीज उगकर तो आया, लेकिन झाड़ियों ने उनको दबा डाला। इसका क्या मतलब है? मत्ती का सुसमाचार तेरहवीं अध्याय और बाईसवीं आयत में हम पढ़ सकते हैं, जो झाड़ियों में बोया गया ये वो है जो वचन को सुनता है, पर इस संसार की चिंता और धन का धोखा वचन को दबाता है और वो फल नहीं लाता। मेरे प्रियो, कितना सच है। बहुत सारे लोग, हो सकता है हम भी उसमें शामिल हैं, हम लोग वचन को सुनते हैं, वचन में बढ़ने की कोशिश करते हैं, लेकिन हम बढ़ नहीं पाते हैं। क्यों? क्योंकि बहुत झाड़ियों के बीच में हम पड़े हुए हैं और वो झाड़ियां हमें दबा रहे हैं, जिस कारण हम अच्छे से बढ़कर फल उत्पन्न नहीं कर पा रहे हैं। क्या है ये झाड़ियां जो हमको दबा रहे हैं? वो और कुछ नहीं है, लेकिन वचन में लिखा है वो है चिंता, संसार की चिंता और धन का धोखा। इस संसार में एक बार नजर घुमाइए, कौन है जो चिंता नहीं करता? सभी लोग चिंता करते हैं, लेकिन वचन हमें क्या सिखाता है? चिंता नहीं करना। हमारी सारी चिंताओं को हमें प्रभु पर डालना है, क्योंकि प्रभु हमारा ख्याल रखता है। मेरे प्रिय भाई बहनों, आज क्या आप चिंता के बोझ में दबे हुए हैं? अगर हैं तो आप प्रभु में नहीं बढ़ सकते हैं। दूसरी बात जो हमको दबाता है, जिसके कारण हम बढ़ नहीं सकते हैं, वो है धन का धोखा।
देखिए मेरे प्रियो, जैसा चिंता सभी लोग करते हैं, वैसे बहुत सारे लोगों के अंदर धन का धोखा में वो लोग फंसे हुए हैं। क्या है धन का धोखा? कि धन ही सब कुछ है। अगर हम लोग अमीर नहीं हैं तो हम कुछ कर नहीं सकते हैं। तो इसलिए धन कमाने के लिए वो लोग कुछ भी और किसी भी रीति में आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं और जिस कारण प्रभु के मार्ग से वो लोग भटक जाते हैं। देखिए मेरे प्रियो, कितने सारे लोग हैं इस संसार में। मैं विशेष कर कर उन लोगों की बात कर रही हूँ जो प्रभु के वचन को सुनते हैं और मानने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो लोग गलत तरीका को अपनाते हैं कि वो लोग धन कमाएं। उसमें थोड़ा बहुत हेरा फेरी करते हैं, थोड़ा बहुत सिग्नेचर बदल देते हैं, कुछ फ्रॉड का काम कर लेते हैं और ये सोचते हैं कि हाँ, धन कमाने के लिए ये सब कुछ करना पड़ता है। और जब ऐसे ऐसे कदमों को लोग उठाते हैं तो वो लोग अपने जीवन में, आत्मिक जीवन में बढ़ नहीं पाते हैं और फल उत्पन्न नहीं कर पाते हैं। धन कमाने के चक्कर में लोग इतने उलझ जाते हैं कि वो लोग प्रभु को भूल जाते हैं, वचन पढ़ने के लिए वो लोग भूल जाते हैं क्योंकि बहुत बिजी हो गए हैं। धन कमाने के लिए इतना बिजी हो गए कि प्रार्थना करने भूल गए हैं। मेरे प्रियो, क्या हम भी ऐसे झुंड में हैं? अगर है तो बहुत दुख की बात है, क्योंकि वचन में लिखा है कि धन सब प्रकार की बुराई का जड़ है। क्यों ना आज हम लोग ये फैसला लें कि परमेश्वर हमें चिंता से छुड़ा और हम धन के धोखे में ना आए। मेरे प्रिय भाई बहनों, आपका विश्वास को मैं बढ़ाना चाहती हूँ। परमेश्वर हमारी ज़रूरतों को जानता है। अगर हम परमेश्वर को प्रथम स्थान दें और जीवन में हम लोग मेहनत करें तो ज़रूर हमारे जीवन में जो जो ज़रूरत है परमेश्वर सब कुछ जानकर जानकर सही समय में हमारे लिए वो पूरा भी करेगा। आपके बच्चों को एडमिशन मिलना है, आपकी शादी होना है, आपके बच्चों की शादी होना है, नौकरी चाहिए या आपके घर में किसी चीज़ की ज़रूरत है, घर बनना है, जो भी है मेरे प्रियो, परमेश्वर जानता है और परमेश्वर आपके लिए कार्य करेगा। लेकिन इन सारी बातों के पीछे मत भागिए, प्रभु के खोज में लगे रहिए और परमेश्वर आपके जीवन के लिए सही समय पर रास्ता खोलेगा। एक वचन इस प्रकार है मत्ती के सुसमाचार में, वहां पर इस प्रकार लिखा है, जहां तेरा धन है वहां तेरा मन भी लगा रहेगा। आज हमारा धन क्या इस संसार में है? मत्ती का सुसमाचार छठवां अध्याय और बीसवीं आयत, Matthew chapter six verse twenty, यहाँ पर इस प्रकार लिखा है, परंतु अपने लिए स्वर्ग में धन इकट्ठा करो, जहां ना तो कीड़ा और ना कोई बिगाड़ता है, और जहां चोर ना सेंध लगाते और ना चुराते हैं। मतलब हमारा धन कहाँ हमें इकट्ठा करना है? स्वर्ग में इकट्ठा करना है। कैसे होगा वो? जब हम यहाँ पर प्रभु की सेवा करेंगे, उन लोगों की मदद करेंगे, उन लोगों की सेवा करेंगे जिनके पास कोई नहीं है, तब हम स्वर्ग में हमारे धन को इकट्ठा कर रहे हैं। मेरे प्रियो, प्रभु के लिए जो कुछ आप करते हो वो स्वर्ग में आपके लिए धन के रूप में माना जाएगा। क्यों ना हमारे जीवन को हम समर्पण करें। आइए हम लोग प्रार्थना करें। स्वर्गीय पिता, आज का दिन के लिए धन्यवाद, इस वचन के लिए धन्यवाद प्रभु जी। हम सब अपने जीवन को समर्पण करते हैं प्रभु, हम कबूल करते हैं बहुत से वक्त परमेश्वर हम चिंता में दब गए प्रभु जी, धन के धोखे में हम फंस गए प्रभु जी, जीवन के सुख विलास के पीछे हम भागते रहे परमेश्वर पिता, जिस कारण हम आत्मिक जीवन में बढ़ नहीं पाए, जिस कारण हम फल उत्पन्न नहीं कर पाए। प्रभु आप हमें माफ कीजिए कर कर हम दुआ करते हैं प्रभु। आपके वचनों के अनुसार चलने के लिए आप मदद करना प्रभु जी। एक और बार हमारे जीवन को हम समर्पण करते हैं प्रभु जी। परमेश्वर सारी चिंताओं को आपके हाथ में हम समर्पण करते हैं। Thank you Jesus कि आप हमारा ख्याल रखते हैं। Thank you प्रभु कि सही समय पर आप हमारे लिए सब कुछ प्रदान करेगा। प्रभु हमारा पूरा विश्वास, पूरा भरोसा आप पर है। Thank you परमेश्वर कि आप हमारे लिए इतना अच्छा प्रभु है। सारा आदर, सारी महिमा आपको देते हैं, यीशु के नाम से हम मांगते हैं, आमीन। गॉड ब्लेस you all. जय मसीह की।